Hello everyone, I am Ayesha from National Academy of Fire and Safety. तो आज का टॉपिक है Environment Protection Act, जो कि बनाया गया था 1986 में। Environment Protection Act क्यों बना, इसके पीछे क्या रीज़न थे और जब ये बना तो इससे Environment को क्या-क्या बेनिफिट्स हुए, इनके बारे में हम बात करेंगे। ठीक है, तो जैसा कि इसका नाम से ही आपको समझ आ रहा होगा, Environment Protection यानी कि पर्यावरण का बचाव। तो पर्यावरण का बचाव करने के लिए ये एक्ट कुछ ऐसे बने जिससे हम पर्यावरण अपना बचा सकें। ठीक है, तो इसीलिए ये एक्ट बना। अब इस एक्ट के अंदर क्या-क्या कहा गया है उनके बारे में मैं आपको बताऊंगी। अब बात करेंगे Environment क्या होता है। सबसे पहले तो हम जानें Environment क्या होता है। Environment यानी कि हमारा पर्यावरण, ठीक है, जो किस किस से मिलके बनता है, जो भी कुदरती चीज़ें हैं उन सबसे मिलके बनता है, जैसे कि हवा, पानी, पेड़ पौधे, ह्यूमन बींग्स, इंसान यानी कि एनिमल्स, इन सबको मिला के एक Environment क्रिएट होता है। ठीक है, अब वो Environment तो बन गया, अब ऐसा तो नहीं कुछ ऐसी चीज़ें हो रही हैं जिसके वजह से उसको हार्म हो, Environment जो है हमारा उसको हार्म हो रहा हो, तो इसके लिए ये Protection Act कुछ बनाए गए थे जिससे क्या है हम Environment को प्रोटेक्ट कर सकें। अब मान लीजिए पेड़ पौधे हैं, उनको उनको भी तो हार्म हो सकता है ना, उनकी देखभाल कौन करेगा। ठीक है, हवा है, हवा में भी तो कुछ खराबी हो सकती है ना, जैसे कि मान लीजिए एयर पॉल्यूशन ज़्यादा हो रहा है तो उसकी देखभाल कौन करेगा, वाटर पॉल्यूशन हो रहा है तो उसकी देखभाल कौन करेगा। तो इसलिए ये Environment Protection Act जो है वो बनाए गए हैं। ठीक है, तो सबसे पहले तो ये एक्ट बना कब था, तो ये 19 नवंबर 1986 में बनाया गया था। ठीक है, इसको बनाने के पीछे रीज़न क्या था, यही रीज़न था इसके बनाने के पीछे कि जो Environment की quality है उसे और भी इम्प्रूव की जाए। हम कोई भी ऐसे प्लान, कुछ प्लान्स ऐसे बनाएं जिसके लिए लॉन्ग टर्म इम्प्लीमेंट हो Environment safety के लिए। Environment को अगर किसी भी चीज़ से हार्म हो रहा हो तो उसके पीछे कुछ ऐसे रूल्स बनाए जाएं जिससे कि जो लोग इसे पॉल्यूट कर रहे हैं वो पॉल्यूट ना कर सकें। ठीक है, कोऑर्डिनेशन सिस्टम एक मेंटेन हो, क्यों इसीलिए ये एक्ट बनाया गया था कि कोई भी इमरजेंसी सिचुएशन आती है Environment के लिए तो उसके लिए कोऑर्डिनेशन सिस्टम डायरेक्शन उसे मिले, एक कोऑर्डिनेशन सिस्टम जो है वो क्रिएट हो, इसलिए ये एक्ट बनाया गया। ठीक है, क्योंकि जब कोई एक टीम मिलके इसके लिए काम करेगी तभी तो Environment जो है वो प्रोटेक्ट होगा ना। अब ऐसा थोड़ी ना कि हर इंसान जो है, वैसे तो यही होना चाहिए कि हर इंसान को सोचना चाहिए अपने Environment के बारे में, पर इसके लिए एक टीम अलग से बनाई गई है। एक्ट इसीलिए बनाया गया है कि जो लोग हैं वो तो सोचें ही, साथ में जो इसके लिए एक टीम बनाएंगे वो भी उस चीज़ पर ध्यान दें। ठीक है, अब मान लीजिए आपकी खुद की कोई भी वर्क प्लेस है, आपका खुद का कोई इंडस्ट्री है, अब आपने मान लीजिए एक बार वेस्ट वाटर निकला तो आपने सोचा चलो ठीक है कोई बात नहीं, एक बार वेस्ट वाटर नदी में बहा देते हैं। तो इसलिए ऐसे ही एक्ट बनाए गए कि जिनकी वजह से क्या है कोई भी कुछ ऐसी चीज़ ना हो पाए जिसके वजह से Environment हार्म हो। ठीक है, इसीलिए ये एक्ट जो है बनाया गया था।
अब देखिए, इसमें ये बताया गया है कि डिपार्टमेंट ऑफ Environment कब इस्टेब्लिश हुआ था? 1980 में। तब मिनिस्टर्स बनाए गए थे, Environment और फॉरेस्ट मिनिस्टर बनाए गए थे, ठीक है। फिर इसका Protection Act जो है वो 1986 में आया, ठीक है। क्यों आया ये? क्योंकि जब भोपाल गैस ट्रेजेडी हो चुकी थी, वो जब हो चुकी थी उसमें कितने लोग मारे गए। अगर कोई Environment Protection Act जो है वो इसीलिए तो बनाया गया कि ऐसी ट्रेजेडीज़ ना हो पाए आगे से, इसीलिए तो ध्यान दिया जा रहा है अब सेफ्टी पे। तो ये जो Protection Act है वो इस ट्रेजेडी को देखते हुए और जल्द से जल्द इसे लाने का फैसला लिया गया और ये फिर 1986 में 19 नवंबर को ये आ गया, ठीक है। अब जैसे भी इतने सारे एक्ट्स बनाए जा रहे हैं, Protection Act बनाए जा रहे हैं, तो इससे क्या होगा, हम अपनी जो भी Environment है उसे सेव कर सकें, ठीक है। जब ये एक्ट नहीं थे तो ऐसी प्रॉब्लमें देखने को आती रहती थी कि ऐसा हो गया, ऐसा हो गया, सुनने में आता रहता था। पर जब से ये एक्ट बनाए जा रहे हैं तो कोशिश यही की जा रही है कि हम अपने Environment को बचा सकें, ठीक है। अब देखिए, अब आपका कोई भी वर्क प्लेस है, आपको उसको इस तरीके से हैंडल करना है कि आप वहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हो किसी भी चीज़ की, किसी भी चीज़ का स्टोरेज कर रहे हो आप, चाहे आप ट्रांसपोर्टेशन कर रहे हो, किसी भी चीज़ का कलेक्शन हो आपका, कन्वर्जन हो किसी भी चीज़ का आपका, या कोई भी चीज़ सेल कर रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, पर इसमें क्या है, आपकी ऐसी हैंडलिंग होना चाहिए कि उससे Environment पर कोई फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए, ठीक है। अगर Environment इससे हार्म हो रहा है तो आपको वो काम बड़ी ही सेफ्टी से करना है, पर Environment को कोई नुकसान नहीं होना चाहिए, ऐसा कि इस एक्ट के दौरान कहा गया है, ठीक है। आपके वर्क से कोई प्रॉब्लम नहीं है, पर हमारे जो लीगल कंप्लाइंसेज हैं उसके अंदर ये बताया गया है कि इस तरीके की जो भी प्रोसेस हो रही है, इस तरीके की जो भी आप प्रोसेस कर रहे हैं तो उसमें क्या है, आपको ये फॉलो करना है कि Environment को कोई हार्म नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब मान लीजिए आपका ऐसा वर्क है जहाँ कोई भी हज़ार्डियस सब्सटेंस हो सकते हैं, केमिकल्स हो सकते हैं, ठीक है, किसी भी तरीके की कोई भी हज़ार्डियस प्रॉपर्टी है तो आपको उसका भी ख्याल रखना है कि उस हज़ार्डियस प्रॉपर्टी से Environment को कोई हज़ार्ड ना हो, ठीक है। तो ये चीज़ों को आपको हैंडल करना होगा, तभी जो है Environment सेफ हो पाएगा, ठीक है। ठीक है, उसके बाद आपकी जो भी जो भी वर्क प्लेस है वहाँ पे जितने भी लोग काम कर रहे हैं उनके साथ साथ ये ध्यान रखना है कि Environment पर किसी भी तरह का कोई भी हार्म ना हो, ठीक है। तो ये एक्ट जो है वो यही कहना चाह रहा है कि आप अपना कोई भी वर्क कर रहे हैं तो उसको बिल्कुल रूल्स एंड रेजोल्यूशन से कीजिए। जो भी लीगल कंप्लायंसेज में आपको Environment के लिए जो भी फॉलो करने के लिए कहा गया है, जो भी उनके रूल्स रहते हैं वो आपको फॉलो करने होंगे, तभी आप अपना Environment प्रोटेक्ट कर सकते हैं।
ठीक है, तो जब ये एक्ट आ गया उसके बाद क्या-क्या बेनिफिट्स हुए, देखिए हम इसके बाद क्या है, प्रोटेक्शन जो है अच्छा से अच्छा प्रोवाइड करा सकते हैं, इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं उसमें अपने Environment को प्रोटेक्ट करने के लिए। ठीक है, कोई भी प्रिजर्वेशन हम कर सकते हैं हैजार्ड से बचने के लिए, ह्यूमन बींग्स को बचाने के लिए, लिविंग क्रिएचर्स को बचाने के लिए, प्लांट्स को और प्रॉपर्टीज़ को, जो भी हमारी Environment प्रॉपर्टीज़ है उनको बचाने के लिए। ठीक है, कोई भी environment pollution जो है उस पर हम कंट्रोल कर सकते हैं प्रिवेंशंस लगा के। ठीक है, उसके बाद क्या है, हम अपने जो स्टैंडर्ड है, लेइंग स्टैंडर्ड क्वालिटी को लेके Environment के लिए वो भी ठीक कर सकते हैं। हम सेफ गार्ड्स यूज़ कर सकते हैं, हैंडलिंग कर सकते हैं अच्छे से हज़ार्डियस सब्सटेंस अगर हमारी इंडस्ट्री में या वर्क प्लेस पे यूज़ हो रहे हैं तो। ठीक है, रिसर्च कर सकते हैं हम, अगर कोई भी environmental pollution है हो रहा है तो उसके ऊपर रिसर्च कर सकते हैं और उसे ठीक कर सकते हैं। ठीक है, तो ये एक्ट क्या है, सिर्फ Environment पर ध्यान देने के लिए बनाया गया था, इसीलिए एक जो मिनिस्ट्री जो तैयार की गई है वो इसलिए की गई है कि इनके द्वारा कोई भी प्लान ऐसा जनरेट किया जाए जिसकी वजह से Environment जो है वो हम प्रोटेक्ट कर सकें। ठीक है, तो प्रोटेक्शन बहुत ज़रूरी है हर चीज़ का। तो Environment अगर प्रोटेक्ट रहेगा तो ह्यूमन बींग्स भी रहेंगे, क्योंकि Environment जो है वो सबको वैसे ध्यान रखना चाहिए, पर ऐसी छोटी-छोटी चीज़ें हैं जो उसे हार्म कर देती हैं। साथ-साथ एनिमल्स जो हैं उनको भी कोई नुकसान ना होने पाए। ऐसे तो इस एक्ट जो है वो पूरा इसी के लिए बना है कि सब चीज़ें इसमें इंक्लूड है। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो Environment Act में बताई गई हैं, Environment Protection Act में। तो ये जो एक्ट था वो 1986 में आया था, Environment के लिए ही है ये पूरा। इसमें छोटे-छोटे कुछ रूल्स रहते हैं, वही आपको फॉलो करने हैं। जैसे आपकी मान लीजिए कोई इंडस्ट्री है तो आपको उसका एयर सैंपल देना, वाटर सैंपल देना, जिससे कि पता चले कि आप जहाँ वर्क प्लेस पे काम कर रहे हैं वो कैसा है। उसके अलावा जो भी आपके वेस्टेज हो रहे हैं वो Environment को नहीं उसमें डालना है, जैसे कि वेस्ट वाटर या एयर पॉल्यूशन आपने जो भी हो रहा है वो Environment को दे दिया। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखनी होंगी, जैसे कि आपकी एज़ पर लीगल कंप्लायंसेज में है। ठीक है, तो आज ये था environment protection. So thank you so much.